सरकार ने राश्टी पारिवारिक लाब योजना बनाई है ताकि मृतक परिवार को ततकालिक 20.000 रुपए की आर्थिक मदद मिल सके। परन्तु बड़े अपसोस की बात है कि कौशांबी जनपत के कड़ाबलाग के पत्रावा गाउनिवाशी, गैतल की मृत्यु के साथ माबाद भी सुन्दी देवी को 20.000 रुपए की आर्थिक मदद आज तक न मिलने से काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आपके पास खेती है? खेती नहीं न बच्चा दूठे लरका हैं अलग है सब आपन आपन दवाई दरपन का नहीं न कुछ है। पती नहीं नहीं। क्या हो गया उनको? खतम हो गी है। कितने दिन हो गया? साथ-अठ महीन है। तो आपको मृतक वाला पैसा मिला है? नहीं मिला है। राष्टी पारिवारिक लाब यूजना का लाब न मिलने से दादी और क्या दिक्कत हो रही है आपको? उननला था खाई पीए की दवाई दरपन की जी जामा नहीं ठीक रहता है। आखी खुलाओ है आच चार रोज में। कुछ खाने पीए का नहीं न। कुछ कोसिस करे रह पाईसा पावाई खाती है। कोसित तो कही थी कि भोई जाय तो आउ ठीक हो। कागट तो आगर देंगर रहा पोट कागट किसको? परधान आनका तो कुछ नहीं देंगा नहीं पता देंगा। उन्होंने क्या कहा था जब ले गए थी एक दार पूंचा वालकिन तो कहा तरहा है मिली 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 मिले क कहाती है कुछ नहीं पतला। कितने दिन पहले? अरे अभी भी हो हैं यह दस पांदर आगए थी तब वो क्या कह रहे थे? तो खर्च कैसे चलता है आपका? आपका कारी खर्च भाई या लार का देया थी तो देया थी ठीक से नहीं तखलीप तो हाई है आप क्या चाहती है? मिल जा खर्च तो हमरों खर्च चले मैं और मेरा समधाय चाहता है कि इस योजनिया का सुन्दी देवी को जल से जल लाब मिल सके जिससे इसकी समस्या दूर हो सके इस वीडियो को देखने वाले आप सभी दर्सों को से हमारी अपील है कि कौशामभी जनपत के कड़ा बला के वीडियो के मुबाइल नंबर 94-46-45-75 पर कॉल कर दबाव बनाए ताकि इनकी समस्या दूर हो सके मैं महिस कुमार काड़ा कौशामभी उतर प्रदेश से इंडिया अनहेट के लिए